नमस्ते फ्रेंड वर्टा सिंग ओमपूर्ड में आपका स्वागत है हाँ जब बनाने जा रहे हैं आलू के रसुले जिसमें हम खोई का इस्तमाल नहीं करेंगे यकीन मानिये जब आप इने खाईंगे तो आलू के और खोई के रसुले में फरण नहीं कर पाएंगे इसके लिए आपको बाजा जाने की आवश्कता नहीं है हम इने घर की योगलग सावा क्रीजे ही तैयार करेंगे आईए बनाना सुरूबर दिये हमने स्टीन मीडियम साइज गॉइल आलू दिये हैं अगर आपके आलू बड़े हैं तो आप दो आलू लेजिएगा वन फोर्थ कप मिल्क पाउडर आदा कप मेदा एक चम्मन सूजी एक छोटा टी स्पून बेकिंग पाउडर आईए आलू को हम ग्रेड कर लेते हैं हमारे आलू अच्छे से ग्रेड हो चूगी है इसमें हम मिल्क पाउडर मेदा पूजी बेकिंग पाउडर इस सब को हम अच्छे से मिक्स कल लेते हैं मिक्षर हमारा अच्छे से मिक्ष हो चुपाए इसे हम पांच मिनट के लिए रेश्ट के लिए रख देते हैं इसी बीच हम अपनी चास्मी तेयार कल लेते हैं चास्मी के लिए हमने लिया है एक कप चीनी एक कप पानी चीनी गुलने तक हम इसे अभी चलाते रहेंगे चीनी हमारी अच्छे से गुल चुकी है इसे हम चार से पांच मिनट तक और पकाएंगे इसमें हमें सार नहीं बनाना बस हम इसे चिप-चिपी चास्मी बनाएंगे चास्मी हमारी बन चुकी है हम गैस वाप कर देते हैं इसमें लाइची पाउडर एक टीस पूर रोज वाटर दाल के मच्छे से मिक्स कर देते हैं आईए इस मिक्षर को रगुली की सेव दे रहते हैं इसके हम मेडियम साइज की बॉल बनाएंगे हाथों पर धोड़ा सागी लगा कर हम इस साइज की सारी बॉल्स तैयार कर लेते हैं हाद मीच्ट से घजाएंगे देटेग से रहते हैं प्लाएंगे में हाँ कि अव्यार प्लाव कर दोड़ा ऒादर चाहिते हैं प्लाव कर देख बॉल देख देख हमारी बॉल्स सेयार हो गई है ऑईल भी हमारा गरम हो गया है इसे हमने सिलूख लेम पर रखा है अब हम एकें करके अपनी बॉल्स ऑईल में डाल देते हैं इन्हें हम अलके आप से पलट देते हैं आलू के रखुले में जल्दी कलर आ जाता है इसकी हम जल्दी चेक करेंगे इसमें कलर भी आ गया है यह जटपट त्यार होने वाली रेसिपी है इन्हें हम जल्दी जल्दी चेक करती रहेंगे जिससे हमारी रखुले जलेना हमारी रखुले पर कितना प्यारा कलर आ रहा है इसमें कलर आनी लगाए इसे हमें थोड़ी देर और पकाने की आवश्यक्ता है हमारी रखुले पर कर सेयार है इन्हें कलर भी आ गया है यह सौफ कर देते हैं इन्हें खड़ाई से बहार निकाल लेते हैं हम अपने रखुलों को 30-35 मिनट के लिए चांसनी में डाल देते हैं हमारे रखुले बन कर तयार है इसे आप किसी भी तेवार या फंक्शन पर जट पर तयार कर सकते हैं अगर आप में अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज उसे सब्सक्राइब कर दीए जिससे कि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको में सके थैंक यू